हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम जानेंगे वार्म बैग के बारे में, यानी कि जब भी अगर किसी पेशेंट को पेट में दर्द होता है या उसको जॉइंट्स पेन होता है, बैकएक होता है या उसकी गर्दन में दर्द होता है या नी पेन होता है, तो ऐसी स्थिति में आपको एक बैग की ज़रूरत पड़ती है जो सिकाई के काम आता है। तो वैसे नॉर्मली हम घरों में जैसे कांच की बोतल है या प्लास्टिक की बोतल में गुनगुना पानी, गर्म पानी भर के उसकी सिकाई करते हैं, लेकिन आज की डिजिटल वेव में, डिजिटल दुनिया में आजकल बहुत कुछ ऐसा अवेलेबल है जो आपको इजी तरीके से अवेलेबल हो जाता है और इजी टू यूज होता है। तो यहाँ पर के केयर का एक ऐसा प्रोडक्ट है जो बहुत ही यूज़फुल होता है जब भी किसी पेशेंट को पेन होता है या उसको सिकाई करनी होती है, तो ऐसी स्थिति में इसका यूज किया जाता है। इसका नाम है के केयर और ये अदर अदर कंपनियों का भी ब्रांड है, कई कंपनियाँ इसे बनाती हुई हैं। तो यहाँ पर इस बैग के अंदर एक जेल भरा हुआ है, जेल फिल होता है और इसे चारों तरफ से इस तरीके से पैकिंग किया जाता है कि ये लीकेज ना हो। और इसके अंदर बहुत ही अच्छा जेल यूज किया जाता है। इसके अंदर एक छोटा सा सर्किट भी लगा हुआ है जो इस जेल को गर्म करता है। तो जब भी इसे हम लाइट के साथ कनेक्ट करते हैं तो इसके अंदर जो जेल होता है, जेली होती है, वो वार्म हो जाती है और जब वार्म होती है तो वो हल्की हल्की सिकाई करने के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होती है। और इसका मल्टीपल यूज क्या होता है, देखिए ये इलेक्ट्रिक हॉट वाटर बैग है, कंफर्टेबल फीलिंग देता है हमें और ऑलवेज केयर है, साथ ही साथ easy to use and carry है, नीड ऑफ एवरी होम है, यूज टू सेफ है। और ये तीन सौ रुपये के आसपास लगभग आपको मिल जाता है, जो कि कम या ज़्यादा इससे भी रेट हो सकती है। और के केयर के नाम से आपको ये मार्केट में अवेलेबल होता है। अगर किसी को पेट में दर्द होता है या उसको घुटनों में दर्द है या उसको पीठ में दर्द है, कमर में दर्द है या उसको जॉइंट्स पेन होता है या उसको सिकाई करनी है, तो इस बैग से सिकाई की जा सकती है। इसे छः से सात मिनट के लिए इलेक्ट्रिक सॉकेट में इसे कनेक्ट कर दिया जाता है, अटैच कर दिया जाता है। देखिए यहाँ पर इसका अलग से एक प्लग आता है, उस प्लग को यहाँ पर कनेक्ट कीजिए और अपने लाइट के जो बोर्ड होते हैं उसमें कनेक्ट कीजिएगा, तो आपको धीरे-धीरे गर्म होना स्टार्ट हो जाएगा। छः से सात मिनट जैसे आप इसे कनेक्ट रखेंगे इलेक्ट्रिसिटी से, लाइट से, तो ये धीरे-धीरे गर्म होना स्टार्ट हो जाएगा, वार्म होना स्टार्ट हो जाएगा और इजी तरीके से आप इसे यूज कर सकते हैं। पकड़ने में बहुत ज़्यादा इजी है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है और सेफ़ है, इसमें करंट आने का कोई रिस्क नहीं होता है। साथ ही साथ आसानी से इसे आप कैरी कर सकते हैं, कहीं भी इसे ले जा सकते हैं। और न्यू जनरेशन जनरेशन टेक्नोलॉजी बहुत ही अच्छे तरीके से इसमें उपयोग किया गया है। तो याद रखें, अगर किसी पेशेंट को ऐसे प्रॉब्लम होती है जिसे सिकाई करनी हो, चाहे वो पेट दर्द की प्रॉब्लम से जूझ रहे हो या पेशेंट को घुटनों में दर्द हो या उस पेशेंट को जॉइंट्स पेन हो या कमर में दर्द हो, ओवरऑल अगर उस पेशेंट को सिकाई करनी है तो ये वार्म वाटर बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है। ये कोई पेड एंड प्रमोशनल वीडियो नहीं है। इस वीडियो में बताई गई सभी जानकारी बहुत ही स्पेसिफिक एंड ऑथेंटिक जानकारी है। इस तरह की और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक करें। Thanks for watching, have a nice day, bye bye.